तो आज के इस वीडियो में हम लोग जो है यहाँ पे आईटीआई first year student उन्नीस इक्कीस सेशन के जो first year स्टूडेंट हैं, जिनका कि एग्जाम 15 मार्च से होने वाला आपका सीबीटी एग्जाम, ऑनलाइन एग्जाम, आपका ट्रेड थ्योरी, डब्ल्यूसीएस और ईएस का, उसका जो एग्ज़ाम का पैटर्न है उसको आज हम आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे, डिटेल से जानेंगे कि यहाँ पे कितने नंबर का आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है, और कितना नंबर एक क्वेश्चन पे आपको कितने नंबर यहाँ पे मिलेंगे, और यदि आपका एक नंबर एक क्वेश्चन गलत हो जाता है तो कितने नंबर आपके यहाँ पे कट सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ जानेंगे और पासिंग मार्क्स जो आपको कितने नंबर यहाँ पे लाने होंगे, कितने क्वेश्चन जो आपको सही करने होंगे पास होने के लिए, तो ये सारा कुछ जो आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे डिटेल से। तो वीडियो शुरू करने के पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको इस तरह के वीडियोस जो वो रेगुलर प्रोवाइड कराए जाते हैं आपके एग्जाम से रिलेटेड। और इससे पहले वीडियो में मैंने बताया था आपको कि आपका जो 15-16 को जिन स्टूडेंट का एग्ज़ाम होगा उनका जो लिस्ट जो जारी हो गया है, और उस लिस्ट में अपना नाम जो आप लोग चेक कर लीजिएगा 15-16 को। फिर जिनका 17-18 को होगा उनका भी लिस्ट, सबका यहाँ पे लिस्ट जारी हो गया है। और ऑनलाइन एग्ज़ाम जो आपका वो यहाँ पे 15 मार्च से लेके आपका यहाँ पे 30-31 मार्च तक यहाँ पे जो आपका चलने वाला है, ठीक है। ये पूरे मंथ जो आपका एग्ज़ाम यहाँ पे होगा। तो हो सकता है किन्हीं का 15-16 को हो, किन्हीं का 16-17 को हो, इस तरह से फेज वाइज यहाँ पे एग्ज़ाम जो आपका होगा। तो चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं आपका जो यहाँ पे एग्ज़ाम पैटर्न क्या रखा गया, क्या नेगेटिव मार्किंग भी होगा या एक दिन में पेपर हो जाएगा या फिर आपको दो दिन यहाँ पे एग्ज़ाम देना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं सारा कुछ डिटेल्स में। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आपका जो ए I T T, जिसका कि फुल फॉर्म होता है क्या, all India trade test C B T, यहाँ पे देख सकते हैं कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। CBT का क्या होता है, computer based test general guideline student के लिए जो जनरल गाइडलाइन है यहाँ पे जारी किया गया है, ठीक है, एग्जाम से रिलेटेड आपका सीबीटी एग्जाम से रिलेटेड, जिसमें देखिए यहाँ पे बोला गया आपको exam will consist multiple choice question. Exam में आपका क्या होगा, एमसीक्यू क्वेश्चन रहेगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे, एक क्वेश्चंस के जो आपको चार ऑप्शंस दिए रहेंगे, ठीक है। विथ आप यहाँ देख सकते हैं विथ 40 या फिर 20 questions, each questions carry 2.5 marks, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका जो टोटल यहाँ पे आपको होगा कितना, 40 क्वेश्चंस रहेंगे और 20 क्वेश्चंस रहेंगे। यदि हम लोग बात करें ट्रेड थ्योरी, तो ट्रेड थ्योरी में आपका जो 40 क्वेश्चंस रहेगा और 20 क्वेश्चन जो आपका डब्ल्यू सी एस और ई एस में रहेंगे, ठीक है। और प्रत्येक क्वेश्चन जो यहाँ पे 2.5 मार्क्स कैरी करेगा। तो यानी हम लोग यदि यहाँ पे देखें नेक्स्ट डिटेल में, यहाँ पे ऊपर हम लोग नीचे देख सकते हैं दूसरा पॉइंट यहाँ पे क्या दिया गया आपका, duration of exam is 3 hour. तो यहाँ पे आपको जो टोटल 80 क्वेश्चंस रहेंगे और 3 आवर्स जो आपको यहाँ पे टाइमिंग मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे यदि हम लोग बात करें तो टोटल में से आपको चालीस अस्सी क्वेश्चन में से 40 क्वेश्चन जो आपको वो ट्रेड थ्योरी से रहेगा, जिसमें कि यहाँ पे देख सकते हैं जिसके लिए आपको यहाँ पे 1.5 घंटा टाइम मिलेगा। उसके बाद जस्ट जैसे ही आपका 40 क्वेश्चंस खत्म होता है और आपका 1.5 घंटा पूर जाता है, तो उसके बाद यहाँ पे आपका ई एस का क्वेश्चंस जो वो शुरू हो जाएंगे, दूसरा आपका सेक्शन बी स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको कोई ब्रेक नहीं मिलेगा, तो एक साथ एग्जाम होगा आपका 3 आवर का। तो पहला 1.5 घंटा में आपका 40 क्वेश्चन होगा ट्रेड थ्योरी का। उसके बाद नेक्स्ट जो है आपका यहाँ पे 20 क्वेश्चन आपका सेक्शन बी खुल जाएगा, जिसमें 20 क्वेश्चन होंगे आपका ई एस का।
और इसके लिए आपको यहाँ पे 45 मिनट मिलेगा, ठीक है। उसके बाद जस्ट जैसे ही ट्वेंटी आपका 45 मिनट जो कंप्लीट हो जाता है तो आपका यहाँ पे डब्ल्यू सी एस जो पार्ट थ्री होगा वो शुरू हो जाएगा और इसमें आपका ट्वेंटी क्वेश्चन रहेगा और फोर्टी फाइव मार्क्स इसके इस सॉरी इसमें फोर्टी फाइव मिनट जो आपको इसमें मिलेंगे, यानी कुल मिला के आपका थ्री आवर्स का यहाँ पे पेपर होगा और अस्सी क्वेश्चंस जो इसमें पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं। नीचे यहाँ पे टेबल में आप लोग देख सकते हैं, यदि हम लोग बात करें यहाँ पे ट्रेड थ्योरी first year और सेकेंड ईयर यहाँ पे देख सकते हैं। ट्रेड थ्योरी की बात करें तो first year स्टूडेंट का तो यहाँ पे अस्सी क्वेश्चन रहेंगे आपका, जिसमें एक क्वेश्चन कितना है आपका तो टू पॉइंट फाइव मार्क्स का है, यानी कुल मार्क्स कितना होगा सौ मार्क्स हो जाएगा आपका, ठीक है। और इसके लिए आपको डेढ़ घंटा यहाँ पे टाइम मिलेगा। अब यदि हम लोग बात करें कि ट्रेड थ्योरी में आपको यहाँ पे कुल चालीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन जो सही करने पड़ेंगे पास होने के लिए, तो देखिए चालीस में से आपको जो यहाँ पे कुल चौदह क्वेश्चन जो आपको सही करने पड़ेंगे, ठीक है। यदि आप लोग चौदह क्वेश्चन इसमें चालीस में से सही कर लेते हैं तो आप इसमें पास हो जाइएगा। और यदि हम लोग बात करें इसमें देखिए टोटल हंड्रेड में से कितना मार्क्स लाना पड़ेगा आपको, तो तैंतीस मार्क्स जो आपको यहाँ पे लाना पड़ेगा। पासिंग मार्क्स जो आपका कितना है थर्टी थ्री, ठीक है। थर्टी थ्री मार्क्स यदि आप लोग लाते हैं तो आप इसमें पास हो जाइएगा out of hundred. Out of hundred में आपको कितना लाना है, थर्टी थ्री मार्क्स लाना है, या फिर आप जो है इसमें बी चालीस में से चौदह क्वेश्चन जो आप लोग सही कर दीजिए तो आप इसमें क्या हो जाइएगा, पास हो जाइएगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट यदि हम लोग बात करें यहाँ पे तो नेक्स्ट हमारा क्या है, डब्ल्यू सी एस और ई एस है फर्स्ट ईयर इंजीनियरिंग ट्रेड के लिए। तो यहाँ पे देखिए डब्ल्यू सी एस और ई एस कुल मिला के यदि बात करें तो इसमें चालीस क्वेश्चन रहेगा, तभी तो आपका चालीस और चालीस टोटल मिला के अस्सी हो जाएंगे, ठीक है। तो इसमें भी आपका क्या होगा, सौ मार्क्स का होगा और इसके लिए डेढ़ घंटा आपको टाइम मिलेगा। अब यदि हम लोग बात करें यहाँ पे अलग अलग, तो ई एस का देखिए first year स्टूडेंट के लिए आपका ई एस पेपर जो होगा बीस मार्क्स का, सॉरी बीस क्वेश्चन होंगे जो कि पचास नंबर का आपका होगा, ठीक है। इसमें फोर्टी फाइव आपको मिनट यहाँ पे टाइम मिलेगा। तो यदि हम लोग बात करें ई एस और डब्ल्यू सी एस में पासिंग मार्क्स क्या होगा, कितने क्वेश्चंस आपको सही करने पड़ेंगे पास होने के लिए, तो आप लोग समझिएगा इसको। तो देखिए आपका ई एस और डब्ल्यू सी एस में यहाँ टोटल बीस क्वेश्चन रहेंगे, तो बीस क्वेश्चन में से यदि आप लोग सात क्वेश्चन सही कर देते हैं तो आपका यहाँ पे जो है पास हो जाइएगा आप, ठीक है। बीस में से आपको सात क्वेश्चन जो सही करने रहेंगे। और यदि नंबर की बात करें तो आपको यहाँ पे पचास नंबर है टोटल, पचास में से आपको जो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे सत्रह नंबर जो आपको लाना पड़ेगा, फिफ्टी में से सत्रह नंबर आपको लाना पड़ेगा डब्ल्यू सी एस और ई एस में पास होने के लिए। तो याद रखिएगा सत्रह नंबर आपको लाना है पचास नंबर में से, या फिर आप लोग जो यहाँ पे सात क्वेश्चन सही करना है आपको आउट ऑफ ट्वेंटी क्वेश्चन, ठीक है। ट्वेंटी में से सात क्वेश्चन आपको सही करना है, क्योंकि एक क्वेश्चन जो आपका टू पॉइंट फाइव मार्क्स का है, जो कि बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे देख सकते हैं एक क्वेश्चन का वेटेज जो ज़्यादा, यदि आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका टू पॉइंट फाइव मार्क्स जो यहाँ पे कट जाता है। इसलिए आप लोग क्वेश्चंस को बहुत ही अच्छे तरह से आप लोग को पढ़ना है, उसके बाद ही उसका आंसर करना है। यदि आप उसको गलत करते हैं तो टू पॉइंट फाइव मार्क्स जो आपका वो क्या होगा, चल जाएगा। तो इस तरह से देख सकते हैं आप लोग। तो फिर से मैं एक बार यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ, आपका ट्रेड थ्योरी में आपको जो है आउट ऑफ फोर्टीन क्वेश्चन सही करने हैं ट्वेंटी में से, ठीक है। ट्वेंटी में से फोर्टीन क्वेश्चन सही करना है। और यदि नंबर की बात करें तो हंड्रेड में हंड्रेड में से आपको तैंतीस नंबर लाने हैं ट्रेड थ्योरी में। और डब्ल्यू सी एस और ई एस की यदि बात करें तो बीस में से आपको जो यहाँ पे टोटल सात क्वेश्चन सही करना है और सत्रह नंबर आपको पचास में से लाना है, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे हम लोग यदि बात करें नेगेटिव मार्किंग की, तो देखिए एग्जाम में आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए आप लोग जो फुल में से फुल क्वेश्चंस जो अटैम्प्ट कीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन आपको जो कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे छोड़ना नहीं, स्किप नहीं करना है, सारे क्वेश्चंस को आपको अटेम्प्ट करना है, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग जो वो नहीं होगा, ठीक है, कोई भी आपका यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा, इसलिए आप लोग जो है पूरा यहाँ पे एग्जाम को सारा क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं नीचे लिखा गया आपको कोई भी यहाँ पे जो आपको ब्रेक नहीं मिलने वाला, ये नहीं कि आपका ट्रेड थ्योरी एग्जाम हो गया आपको यहाँ पे दस मिनट का ब्रेक मिल जाता फिर आपका ई एस या डब्ल्यू सी एस स्टार्ट होगा, ऐसा नहीं है। आपका जो यहाँ पे कंटिन्यू पेपर होगा, पहला जो आपका डेढ़ घंटा होगा उसमें आपका ट्रेड थ्योरी होगा, उसके बाद जो नेक्स्ट फोर्टी फाइव मिनट होगा उसमें ई एस होगा, फिर फोर्टी फाइव मिनट जो होगा उसमें डब्ल्यू सी एस होगा, यानी कुल मिला के आपका थ्री आवर जो है कंप्लीट आपको वहाँ पर बैठना पड़ेगा। तो ये था आपका एग्ज़ाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड लोगों के साथ शेयर कीजिएगा जिनका भी एग्ज़ाम है। और बात कर लेते हैं यहाँ पे ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम फ़ीस के बारे में। तो आप लोगों को पता ही होगा आपको तीन सौ छिहत्तर रुपये जो ऑनलाइन एग्ज़ाम फ़ीस पेमेंट करना था, जिन्होंने भी नहीं किया है पेमेंट फ़ीस अभी तक पेमेंट, तो वो लोग जो यहाँ पे कर सकते हैं पेमेंट। अभी भी लिंक जो ओपन है और यहाँ पे अभी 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 भी यहाँ पे पेमेंट जो है वो हो रहा है, तो आप लोग पेमेंट कर लीजिएगा। यदि आपको नहीं पता कैसे पेमेंट करना है तो आप लोग जो हमारे चैनल पे आपको वीडियो मिल जाएगा उस पेमेंट से रिलेटेड, आप लोग देख लीजिएगा और पेमेंट जो है जल्दी से जल्दी कर दीजिएगा। तो यदि आप पेमेंट नहीं करते हैं तो आपका एडमिट कार्ड जारी नहीं होगा और आप लोग एग्ज़ाम नहीं दे पाइएगा। बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं कि मैंने कॉलेज में तो पेमेंट जो फुल कर दिया है तो ये पेमेंट हम क्यों करें। तो देखिए ये पेमेंट जो आपका ये ऑनलाइन एग्ज़ाम का फ़ीस है, ठीक है, जो कि आपका सरकार ले रही है और आपका जहाँ पे भी जहाँ कहीं भी सेंटर पड़ेगा तो उस सेंटर को मैनेज करने, उस सेंटर को यहाँ पे जो फीस जो सरकार को देने पड़ेंगे, उनका सिस्टम जो यूज़ होगा और उनके स्टाफ वगैरह जो भी वहाँ पे यूज़ होंगे वो सारे उनको यहाँ पे पेमेंट देना पड़ेगा। तो उसके लिए यहाँ पे सरकार जो है तीन सौ छिहत्तर रुपये आपसे ले रही है, ठीक है, ये आपका कॉलेज नहीं ले रहा है। तो इसलिए आप लोग जो जल्दी से जल्दी पेमेंट ज़रूर कर दें, तभी आपका एडमिट कार्ड जारी होगा और आप लोग ऑनलाइन एग्जाम में बैठ पाइएगा। तो वीडियो यदि पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा तथा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.